हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस video में मैं आपको maintenance पर कुछ जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों maintenance का कानून जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि जब वाइफ आपसे अलग रहती है तो जनरली उस केस में वो maintenance का केस फाइल करती है और कई बार स्वयं के लिए और कई बार अपने साथ जो बच्चे होते हैं उसके लिए भी maintenance को क्लेम करती है। अब दोस्तों इस संबंध में बहुत सारे लोगों का अलग अलग प्रश्न होता है। कई लोग पूछते हैं कि सर हमें कितना maintenance देना पड़ेगा, कई लोग पूछते हैं कि सर अगर हम maintenance नहीं देंगे तो क्या हो जाएगा, कई लोग पूछते हैं सर अगर हमें जेल होगी तो कितने टाइम की जेल हो सकती है, कई लोग पूछते हैं क्या केवल एक ही बार जेल होती है, कई लोग ये पूछते हैं कि अगर मैं एक बार जेल चला जाऊं तो जितना भी maintenance मुझे देना है वो सारा माफ हो जाएगा, तो मैं ऐसा करता हूं तीस दिन के लिए जेल में चला जाता हूं। और भी दोस्तों बहुत सारी क्वेरीज इस संबंध में मैं देखता हूं, कमेंट्स में भी लोग पूछते हैं और पर्सनली भी पूछते हैं। तो दोस्तों आज का ये video आपके बहुत सारे प्रश्नों का जवाब आपको देगा और साथ ही बताएगा कि किस प्रकार से कोर्ट कंसिडर करती है, कहां पर आपके लिए रिस्क फैक्टर होता है और क्या चीज आप कर सकते हैं, किस लेवल तक कर सकते हैं, क्या चीजें आपको नहीं करनी चाहिए जिससे आपको नुकसान हो सकता है। सब कुछ आज के इस video में खुल करके मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों video इंपॉर्टेंट है और video में आखिर तक बने रहिएगा। और दोस्तों अभी तक भी आपने अगर चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें, क्योंकि इस चैनल पर इस तरह की वीडियोज आप लोगों के लिए मैं हर रोज लेकर के आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों इस पूरे मामले को समझते हैं। अब दोस्तों इस मामले में पत्नी ने अपनी तरफ से maintenance का केस डाला था और 2012 में maintenance का ऑर्डर पत्नी के फेवर में कर दिया गया पति को कि भाई आपको इतना maintenance देना है। अब पति ने maintenance नहीं दिया। हम यहाँ केस में नहीं जा रहे हैं कि उनके बीच में क्या डिस्प्यूट्स थे, हम मेन लीगल पॉइंट जो लॉ पॉइंट है इसमें वहां पे आ रहे हैं। उसने maintenance नहीं दिया, 2012 में ऑर्डर हुआ, उसके बाद maintenance नहीं दिया। टाइम टू टाइम कोर्ट जो है वो maintenance को बढ़ाती भी रही क्योंकि समय के साथ महंगाई बढ़ती रही। अब 2012 में आप चीजों के दाम देखो और आज देखो तो अकॉर्डिंगली बढ़ता भी रहा, लेकिन उसने फिर भी कोई पेमेंट नहीं किया। जो पत्नी का वकील था उसने बताया कि उसने कम से कम 80 ओकेजन्स पर डिफॉल्ट किया है, यानी कम से कम 80 बार maintenance ड्यू होने पर उसने अभी तक नहीं दिया है। इसके अलावा दोस्तों इस मामले में कोर्ट ने कई बार हस्बैंड को नोटिस भी इशू किया, परंतु वो नोटिस मिलने पर भी कोर्ट में अपीयर नहीं हुआ। किसी न किसी बहाने से वो डीले टैक्टिक्स लगाता रहा, मुकदमे को और देर और देर और देर करता रहा। अब दोस्तों पहले भी मैंने कई बार बताया है कि आपको अपनी इमेज हमेशा कोर्ट में अच्छी रखनी चाहिए, लेकिन जब कोर्ट भी देखती है कि सामने वाला बंदा इंटेंशनली ऐसा कर रहा है तो कहीं ना कहीं कोर्ट की नजर में उसका एक नेगेटिव रोल बन जाता है, तो ऐसा बिल्कुल भी हमें नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ, जब इतने लंबे समय तक उसने maintenance भी नहीं दिया, नोटिस के बाद वो आ भी नहीं रहा था, डीले टैक्टिक्स भी लगा रहा था, तो ये बहुत सारी चीजें यहाँ पे हो रही थी और बहुत बार उसने maintenance में डिफॉल्ट भी कर दिया था। डिफॉल्ट का मतलब होता है दोस्तों, जैसे एक महीने में आपको maintenance देना आपने नहीं दिया तो आपका एक डिफॉल्ट हो गया, दूसरे महीने भी नहीं दिया तो आपका दो डिफॉल्ट हो गया, तो इस तरह से डिफॉल्ट्स होते हैं। तो यहां पर दोस्तों फैमिली कोर्ट गुजरात ने यहां पर पति को 2400 दिन यानी कि लगभग साढ़े छह साल की सजा कर दी, क्योंकि उसने अपनी पत्नी को 80 डिफॉल्ट के लगभग 2.86 लाख रुपीस का भुगतान नहीं किया था। प्रिंसिपल फैमिली जज ने अहमदाबाद पुलिस कमिश्नर को उस व्यक्ति को अरेस्ट करने के लिए भी ऑर्डर किया।
और उसे जेल भेजने को कहा। साथ ही ये कहा कि उसकी अरेस्टिंग की जो भी डिटेल रिपोर्ट हो वो कोर्ट में पेश की जाए। तो दोस्तों इस प्रकार से जो पति था उसको साढ़े छह साल की जेल हो गई maintenance ना देने की वजह से। तो दोस्तों इस पर आपके क्या विचार हैं, आप लोग कमेंट में जरूर बताएं। तो दोस्तों इस प्रकार की चीजें जो कि लीक से हटके होती है कई बार हमारे सामने आ जाती हैं और हमें पता चलता है कि रियलिटी क्या है। तो दोस्तों आज सुबह जब मैं न्यूज ब्राउज कर रहा था तो वहां पर मैंने ये Article पढ़ा पूरा और मुझे लगा कि भाई इस पर तो एक video जरूर बनाया जाना चाहिए ताकि लोगों को कम से कम पता चले कि maintenance में वर्स्ट केस वर्स्ट सिनेरियो ये भी हो सकता है। तो चलिए दोस्तों आज की इस video में इतना ही। इस Article का लिंक मैं इस video के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जहां से मैंने इस न्यूज को पढ़ा है। आप लोग भी वहां जाकर के इस पूरे Article को पढ़ के पूरी जानकारी ले सकते हैं। आज की इस video में इतना ही। नेक्स्ट video में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.